Good morning all of you. मैं रेणु त्रिपाठी मिश्रा सर की क्लास में। जैसा कि आपको पता है कि बीएड की डेट शीट आ चुकी है। आप लोगों का पेपर ट्वेंटी फोर्थ, ट्वेंटी सेवन्थ और ट्वेंटी नाइन्थ जून को होना है। पेपर का पैटर्न फर्स्ट सेमेस्टर जैसा ही होगा, सेम वैसा ही होगा। टाइमिंग जो है आपकी दो से साढ़े चार बजे तक होगा, यानी कि ढाई घंटे का होगा। टाइमिंग आप खास ध्यान रखेंगे। सेंटर अपना चेक कर लेंगे। शेड्यूल और सेंटर का डिटेल जो है मेरे Teligram link में मिल जाएगा आपको। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं आप। इसमें आपका मिड टर्म और एंड टर्म दोनों एक साथ ही होगा, जिसमें आपका सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों ही होगा। सब्जेक्टिव में आपके छः प्रश्न होंगे, जिसमें से आपको तीन ही करने होंगे, और ऑब्जेक्टिव में आपके चालीस क्वेश्चन होंगे, जिसे पूरे चालीस करने होंगे। सब्जेक्टिव में चार चार से छः पन्ने की कॉपी होगी, एक्स्ट्रा कॉपी नहीं मिलेगी, उसी में आपको करना होगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए आपको ओएमआर शीट मिलेगी, जिसे आप केयरफुली भरेंगे। इसमें नेम है, आपको कैसे सर्कल करना है, इसे भी आप ध्यान में रखेंगे। सब्जेक्टिव के लिए तीनों पेपर का गेस पेपर मैं बना रही हूँ, जिसमें से दस से बारह क्वेश्चन हैं, जिसमें से आपके कम से कम पाँच क्वेश्चन आपको एग्जाम के मिल ही जाएंगे, जिसमें से आपको तीन ही करने हैं, जो कि आपको आराम से मिल जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग गेस पेपर सब्जेक्टिव पेपर के। सबसे पहला पेपर आपका है School Management Leadership, यानी कि BEd 106 पेपर। इसको हम देखते हैं। इसमें गेस क्वेश्चन मैंने कम से कम बारह क्वेश्चन बने और शॉर्ट नोट भी हैं, इसको भी आप देख लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका है, शैक्षिक प्रशासन के अर्थ, प्रकृति, उद्देश्य एवं क्षेत्र का वर्णन कीजिए, इसकी आवश्यकता एवं महत्व का वर्णन कीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ। शैक्षिक प्रशासन के अर्थ, प्रकृति, उद्देश्य एवं क्षेत्र का वर्णन कीजिए, इसकी आवश्यकता एवं महत्व का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा आपका क्वेश्चन है, शैक्षिक प्रशासन के कार्यों का वर्णन करते हुए इसके प्रकार को स्पष्ट करें। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ मैं। शैक्षिक प्रशासन के कार्यों का वर्णन करते हुए इसके प्रकार को सॉरी स्पष्ट करें। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन आपका है, विद्यालय प्रबंधन का अर्थ को स्पष्ट करें तथा इसकी आवश्यकता तथा विशेषताओं का वर्णन करें। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ। विद्यालय प्रबंध का अर्थ को स्पष्ट करें तथा इसकी आवश्यकता तथा इसकी विशेषताओं का वर्णन करें। फोर्थ क्वेश्चन आपका है, विद्यालय प्रबंध की समस्याओं का वर्णन करते हुए प्रशासन और प्रबंधन में अंतर को स्पष्ट करें। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ। विद्यालय प्रबंध की समस्याओं का वर्णन करते हुए प्रशासन और प्रबंधन में अंतर को स्पष्ट करें। फिफ्थ क्वेश्चन आपका है, भारतीय शिक्षा आयोग यानी कि 1882, माध्यमिक शिक्षा आयोग यानी कि 1952-53 तथा राष्ट्रीय शिक्षा आयोग यानी कि 1964-66 के सुझाव तथा सिफारिशों का वर्णन करें। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ। भारतीय शिक्षा आयोग 1882, माध्यमिक शिक्षा आयोग 1952-53 तथा राष्ट्रीय शिक्षा आयोग 1964-66 के सुझाव तथा सिफारिशों का वर्णन करें।
नेक्स्ट सिक्स्थ क्वेश्चन आपका है, शैक्षिक नियोजन के अर्थ को स्पष्ट करते हुए इसकी आवश्यकता एवं विशेषताओं का वर्णन करें। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, शैक्षिक नियोजन के अर्थ को स्पष्ट करते हुए इसकी आवश्यकता एवं विशेषताओं का वर्णन करें। सेवेंथ क्वेश्चन आपका है, शैक्षिक पर्यवेक्षण के अर्थ को स्पष्ट करें, इसके उद्देश्य, आवश्यकता, प्रकार को स्पष्ट करते हुए इसे प्रमुख कार्यों का वर्णन करें। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, शैक्षिक पर्यवेक्षण के अर्थ को स्पष्ट करें, इसके उद्देश्य, आवश्यकता, प्रकार को स्पष्ट करते हुए इसके प्रमुख कार्यों का वर्णन करें। एट्थ क्वेश्चन आपका है, शिक्षा के केंद्रीय प्रशासनिक तंत्र की व्याख्या करते हुए यूजीसी, एनसीईआरटी, एनसीटीई तथा डाइट के बारे में संक्षेप में वर्णन करें। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, शिक्षा के केंद्रीय प्रशासनिक तंत्र की व्याख्या करते हुए यूजीसी, एनसीईआरटी, एनसीटीई तथा डाइट के बारे में संक्षेप में वर्णन करें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नाइन्थ है, प्रधानाध्यापक या शिक्षक के उत्तरदायित्वों एवं कर्तव्यों को रेखांकित करते हुए विद्यालय प्रशासन में उसकी भूमिका का वर्णन करें। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, प्रधानाध्यापक अथवा शिक्षक के उत्तरदायित्वों एवं कर्तव्यों को रेखांकित करते हुए विद्यालय प्रशासन में उसकी भूमिका का वर्णन करें। टेंथ क्वेश्चन आपका है, कक्षा प्रबंधन को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारकों को स्पष्ट करते हुए कक्षा प्रबंधन में अनुशासन के महत्व की विवेचना कीजिए। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, कक्षा प्रबंधन को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारकों को स्पष्ट करते हुए कक्षा प्रबंधन में अनुशासन के महत्व की विवेचना कीजिए। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन है, पाठ्य सहगामी क्रियाओं के अर्थ को स्पष्ट करते हुए इसकी आवश्यकताओं एवं महत्व का वर्णन करें तथा इसके उद्देश्य को बताएं। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, पाठ्य सहगामी क्रियाओं के अर्थ को स्पष्ट करते हुए इसकी आवश्यकता एवं महत्व का वर्णन करें तथा इसके उद्देश्य को बताएं। ट्वेल्थ क्वेश्चन आपका है, विद्यालय में निर्देशन के उद्देश्य एवं आवश्यकता को स्पष्ट करें तथा निर्देशन कार्यक्रम के संगठन के बारे में चर्चा करें। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, विद्यालय में निर्देशन के उद्देश्य और आवश्यकता को स्पष्ट करें तथा निर्देशन कार्यक्रम के संगठन के बारे में चर्चा करें। ये कुछ ट्वेल्थ क्वेश्चन है और हम कुछ शॉर्ट नोट्स में देख लेते हैं, कुछ टिप्पणी टाइप के। इसमें आपका है विद्यालय अभिलेख, अभिभावक शिक्षक संघ, समय सारणी, ये तीन है आपका। पहला आपका विद्यालय अभिलेख, दूसरा आपका अभिभावक शिक्षक संघ और थर्ड आपका है समय सारणी। इसे भी आप डिटेल में देख लेंगे। ये तो आपका फर्स्ट पेपर 106 का है, इसको मैंने पढ़ा चुका है, इसका थ्योरी पार्ट मैंने पढ़ाया है, क्वेश्चंस भी मैंने भेजे हैं। ये इसका जो लिंक है आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप ध्यान से देखेंगे और क्वेश्चंस को करेंगे। दूसरा आपका पेपर है 107 यानी assessment of teaching and learning. इसमें हम देखते हैं कुछ क्वेश्चंस को और कुछ टिप्पणियों को। तो पहला क्वेश्चन हमारा बनता है, मापन, आंकलन और मूल्यांकन से आप क्या समझते हैं? स्पष्ट करते हुए मापन, आंकलन तथा मूल्यांकन में अंतर को बताएं। फिर से मैं रिवाइज कर दे रही हूँ। मापन, आंकलन तथा मूल्यांकन से आप क्या समझते हैं? स्पष्ट करते हुए मापन, आंकलन तथा मूल्यांकन में अंतर बताएं। दूसरा क्वेश्चन, अधिगम के लिए आंकलन तथा अधिगम का आंकलन को स्पष्ट करें। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, अधिगम के लिए आंकलन तथा अधिगम का आंकलन को स्पष्ट करें। थर्ड क्वेश्चन आपका बनता है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन को स्पष्ट करते हुए इसमें शिक्षक की भूमिका का वर्णन कीजिए। फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन को स्पष्ट करते हुए इसमें शिक्षक की भूमिका का वर्णन कीजिए। आपका फोर्थ क्वेश्चन है, विश्वसनीयता तथा वैधता को परिभाषित करते हुए इसके अंतर को स्पष्ट कीजिए तथा वैधता को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए। मैं रिवाइज कर दे रही हूँ, विश्वसनीयता तथा वैधता को परिभाषित करते हुए इसके अंतर को स्पष्ट कीजिए तथा वैधता को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन आपका बनता है, संस्थागत निष्पादन मूल्यांकन से आप क्या समझते हैं? शिक्षक मूल्यांकन की विभिन्न विधियों को उदाहरण सहित स्पष्ट करें। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, संस्थागत निष्पादन मूल्यांकन से आप क्या समझते हैं और शिक्षक मूल्यांकन की विभिन्न विधियों को उदाहरण सहित स्पष्ट करें। सिक्स क्वेश्चन आपका बनता है, सृजनात्मकता के अर्थ को स्पष्ट करें, इसमें अध्यापक और विद्यालय की भूमिका का वर्णन कीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर देती हूँ, सृजनात्मकता के अर्थ को स्पष्ट करें, इसमें अध्यापक और विद्यालय की भूमिका का वर्णन कीजिए। सेवेंथ क्वेश्चन आपका बनता है, बुद्धि तथा व्यक्तित्व मापन का निर्देशन प्रक्रिया में उपयोग का वर्णन कीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, बुद्धि तथा व्यक्तित्व मापन का निर्देशन प्रक्रिया में उपयोग का वर्णन कीजिए। एट्थ क्वेश्चन आपका बनता है, शिक्षा में सांख्यिकी के महत्व का वर्णन करते हुए निम्न आंकड़ों से मध्यांक तथा प्रमाणित विचलन की गणना कीजिए। फिर से मैं रिवाइज कर दे रही हूँ, शिक्षा में सांख्यिकी के महत्व का वर्णन करते हुए निम्न आंकड़ों से मध्यांक तथा प्रमाणित विचलन की गणना कीजिए। डाटा इसमें चेंज हो सकता है, इसलिए मैंने डाटा को नहीं लिखा है। अनग्रुप डाटा जो अव्यवस्थित आंकड़े होते ऐसे लिखे होंगे, आपको करना होगा। अब हम कुछ टिप्पणियों को देख लेते हैं। ये थोड़ा लॉन्ग पेपर है, इसलिए आप ध्यान से देखेंगे, टिप्पणियाँ ज़्यादा हैं। सबसे पहला टिप्पणी आपका है गुणात्मक तथा मात्रात्मक मापन, यानी कि आपका क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव मेजरमेंट आएगा। सेकेंड आपका है निकट संदर्भित तथा मानक संदर्भित परीक्षण, यानी कि आपका नॉर्म और क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट होगा। थर्ड आपका है आपका संरचनात्मक और योगात्मक मूल्यांकन, यानी कि फॉर्मेटिव और समेटिव इवैल्यूएशन।
फिफ्थ फोर्थ आपका आता है मानक त्रुटि यानी कि स्टैंडर्ड एरर। फिर आपका आता है परीक्षा प्रणाली यानी कि एग्जामिनेशन सिस्टम। फिर आपका आता है निबंधात्मक परीक्षण यानी कि एसे टाइप टेस्ट। फिर आपका आता है वस्तुनिष्ठ परीक्षण यानी कि ऑब्जेक्टिव टेस्ट। नेक्स्ट आपका टॉपिक आएगा टिप्पणी में एनपीसी की विशेषताएं। तो एनपीसी बहुत ही ब्रॉड है, इसको आप ध्यान से देखेंगे। सर ने इसको बहुत डिटेल में पढ़ाया है, ये क्वेश्चन आता ही आता है। एनपीसी का पूरा फुल फॉर्म होता है नॉर्म नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व। तो इसे भी आप ध्यान से देखेंगे और इसका वीडियो आपका बन चुका है, ये पेपर जो है सर ने पूरा पढ़ा चुका है और इसके क्वेश्चन भी आपके पास जा चुके हैं, तो आप इसे बहुत अच्छी तरह देखेंगे। नेक्स्ट आपकी टिप्पणी बनती है शतांशीय मान तथा शतांशीय क्रम। नेक्स्ट आपका बनता है आवृत्ति बहुभुज या तोरण ओगिव। नेक्स्ट आपका बनता है टीएटी यानी कि थर्मेटिक एप्रिसिएशन टेस्ट। फिर आपका बनता है इंक ब्लॉट टेस्ट जो कि हरमन रोर्शा का है। फिर आपका एक और टिप्पणी है शाब्दिक और अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण यानी कि वर्बल और नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट। फिर आपका बनता है पीयर रेटिंग। नेक्स्ट आपका है निदानात्मक परीक्षण और उपलब्धि परीक्षण। फिर आपका आता है कुकुदता या विषमता गुणांक जिसे हम कुटोसिस या स्किनेस बोलते हैं। फिर लास्ट आपका है अभिक्षमता परीक्षण यानी कि एप्टीट्यूड टेस्ट। तो ये आपके कुछ शॉर्ट टिप्पणियां हैं, इसे भी आप ध्यान में रखेंगे। जितने भी क्वेश्चंस हैं इसको सर ने पूरा डिटेल में पढ़ा दिया है, ये लगभग पूरा कंप्लीट हो चुका है, इसे आप ध्यान में रखेंगे और ध्यान से देखेंगे। इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट जो आपका पेपर है वो आपका ऑप्शनल है, जिसमें आपका Fundamental of Inclusive education है और fundamental of guidance and counselling है। इस ऑप्शनल में आपको इसका जो बीएड का जो कोड दिया गया हुआ है 109A और बी दिया गया है। 109A में आपका Fundamental of Inclusive education है और 109B में fundamental of guidance and counselling है। इसे आप ध्यान से एडमिट कार्ड पे देख लेंगे कि आपका कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है, आपका Fundamental Inclusive education है कि गाइडेंस एंड काउंसलिंग है, इसे भी आप ध्यान में रखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं 109A यानी कि Fundamental of Inclusive education के कुछ गेस्ट क्वेश्चंस। सबसे पहला क्वेश्चन बनता है आपका, समावेशी शिक्षा से आप क्या समझते हैं, इसके उद्देश्य, महत्व तथा विशेषताओं का वर्णन कीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, समावेशी शिक्षा से आप क्या समझते हैं, इसके उद्देश्य, महत्व तथा विशेषताओं का वर्णन कीजिए। दूसरा क्वेश्चन आपका बनता है, विशिष्ट शिक्षा की अवधारणा तथा महत्व का उल्लेख कीजिए तथा प्रतिभाशाली बालकों के लिए उपचारात्मक शिक्षण को समझाइए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, विशिष्ट शिक्षा की अवधारणा तथा महत्व का उल्लेख कीजिए तथा प्रतिभाशाली बालकों के लिए उपचारात्मक शिक्षण को समझाइए। थर्ड क्वेश्चन आपका बनता है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 का मूल्यांकन कीजिए तथा कार्य योजना पीओए यानी कि प्लान ऑफ एक्शन तथा संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1992 का संक्षिप्त में वर्णन कीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 का मूल्यांकन कीजिए तथा कार्य योजना पीओए यानी कि प्लान ऑफ एक्शन तथा संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1992 का संक्षिप्त में वर्णन कीजिए।
फोर्थ क्वेश्चन आपका बनता है, भारत में शिक्षा के संवैधानिक प्रावधानों का वर्णन करें। आर्टिकल 15, आर्टिकल 17, आर्टिकल 29, आर्टिकल 30, आर्टिकल 45 और आर्टिकल 46। फिर से मैं रिवाइज कर दे रही हूँ, भारत में शिक्षा के संवैधानिक प्रावधानों का वर्णन करें। आर्टिकल 15, 17, 29, 30, 45 और 46, इन सभी का वर्णन करना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपका बनता है, शिक्षक शिक्षा हेतु राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा 2009 की प्रमुख संतुतियों की विवेचना कीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, शिक्षक शिक्षा हेतु राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा 2009 की प्रमुख संतुतियों की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका बनता है, मानसिक रूप से पिछड़े बालकों की विशेषताओं तथा प्रकार बताइए। साथ ही ऐसे बालकों के लिए शैक्षिक कार्यक्रम का वर्णन कीजिए, इन्हें मुख्य धारा में कैसे सम्मिलित किया जा सकता है सुझाव दीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, मानसिक रूप से पिछड़े बालकों की विशेषताएं तथा प्रकार बताइए। साथ ही ऐसे बालकों के लिए शैक्षिक कार्यक्रम का वर्णन कीजिए, इन्हें मुख्य धारा में कैसे सम्मिलित किया जा सकता है सुझाव दीजिए। सेवन्थ क्वेश्चन आपका बनता है, दृष्टिबाधित बालकों को कैसे पहचानें, ऐसे बालकों के लिए शिक्षक और माता-पिता की भूमिका का उल्लेख करते हुए उनकी शिक्षण विधियों तथा तकनीकों उपकरणों का योगदान बताएं। फिर से मैं रिवाइज कर दे रही हूँ, दृष्टिबाधित बालकों को कैसे पहचानें, ऐसे बालकों के लिए शिक्षक और माता-पिता की भूमिका का उल्लेख करते हुए उनकी शिक्षण विधियों तथा तकनीकी उपकरणों का योगदान बताएं। एट्थ क्वेश्चन आपका बनता है, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों से आप क्या समझते हैं, उनके प्रकारों को संक्षिप्त में वर्णन करें। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों से आप क्या समझते हैं, उनके प्रकारों का संक्षिप्त वर्णन करें। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है आपका, संवेगात्मक रूप से अशांत बालकों के अर्थ को स्पष्ट कीजिए और ऐसे बालकों की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, संवेगात्मक रूप से अशांत बालकों का अर्थ को स्पष्ट करें और ऐसे बालकों की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर टेंथ आपका बनता है, मंद अधिगामी बालकों को कैसे पहचाना जाए, इनकी विशेषताओं के साथ शिक्षण विधियों का उल्लेख करें। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, मंद अधिगामी बालकों को कैसे पहचाना जाए, इनकी विशेषताओं के साथ शिक्षण विधियों का उल्लेख करें। तो ये तो आपके लॉन्ग क्वेश्चन है, हम टिप्पणी कुछ देख लेते हैं। पहला टिप्पणी आपका है उपचारात्मक शिक्षण, फिर दूसरा आपका टिप्पणी बनता है प्रतिभाशाली बालक, थर्ड आपका है संसाधन कक्ष या संसाधन शिक्षक, फिर आपका टिप्पणी है पीडब्ल्यूडी एक्ट यानी कि people people with disability act, फिर आपका है आरटीई राइट टू एजुकेशन, फिर आपका आता है भारतीय पुनर्वास अधिनियम, फिर आपका आता है निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा, नेक्स्ट आपका है अपराधी बालक और लास्ट आपका है धीमी गति से सीखने वाले बालक। तो ये कुछ टिप्पणियां हैं, इसे भी आप ध्यान में रखेंगे। ये पेपर मैं पढ़ा चुकी हूँ, इसमें से लगभग सभी टॉपिक आपके कंप्लीट हो चुके हैं, इसे भी आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं।
नेक्स्ट जो आपका जो ऑप्शन पेपर है 109B यानी कि फंडामेंटल और गाइडेंस एंड काउंसलिंग, इसे भी कुछ गेस क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन बनता है आपका, निर्देशन को परिभाषित कीजिए, इसकी प्रकृति तथा आवश्यकता को स्पष्ट करते हुए निर्देशन के क्षेत्र का विवेचन कीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, निर्देशन को परिभाषित कीजिए, इसकी प्रकृति तथा आवश्यकता को स्पष्ट करते हुए निर्देशन के क्षेत्र की विवेचना कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनता है सेकेंड, निर्देशन के प्रमुख उद्देश्यों को बताएं तथा निर्देशन कितने प्रकार का होता है संक्षिप्त वर्णन करें। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, निर्देशन के प्रमुख उद्देश्यों को बताएं तथा निर्देशन कितने प्रकार का होता है संक्षिप्त वर्णन करें। थर्ड क्वेश्चन आपका बनता है, विद्यालय निर्देशन कार्यक्रम को स्पष्ट कीजिए, इसमें प्राचार्य और अध्यापक की भूमिका का वर्णन करें। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, विद्यालय निर्देशन कार्यक्रम को स्पष्ट कीजिए, इसमें प्राचार्य और अध्यापक की भूमिका का वर्णन करें। क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपका बनता है, अवकाश का क्या आशय है? अवकाश के समय की क्रियाओं का वर्गीकरण प्रस्तुत करते हुए विस्तार से समझाएं। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, अवकाश का क्या आशय है? अवकाश के समय की क्रियाओं का वर्गीकरण प्रस्तुत करते हुए विस्तार से समझाएं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपका बनता है, व्यक्तिगत भिन्नताएं ही व्यावसायिक निर्देशन के आधार हैं, इस कथन की विवेचना कीजिए। मैं फिर से दोहरा दे रही हूँ, व्यक्तिगत भिन्नताएं ही व्यावसायिक निर्देशन के आधार हैं, इस कथन की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका बनता है, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्तर पर व्यावसायिक स्वरूप कैसा होना चाहिए? फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्तर पर व्यावसायिक स्वरूप कैसा होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सेवन्थ बनता है, व्यक्ति निर्देशन से आप क्या समझते हैं? शिक्षा के विभिन्न स्तरों पर व्यक्ति निर्देशन का स्वरूप कैसा होना चाहिए? मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, व्यक्तिगत निर्देशन से आप क्या समझते हैं? शिक्षा के विभिन्न स्तरों पर व्यक्तिगत निर्देशन का स्वरूप कैसा होना चाहिए। एट्थ क्वेश्चन आपका बनता है, राष्ट्रीय स्तर पर निर्देशन की प्रमुख संस्थाओं का वर्णन कीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, राष्ट्रीय स्तर पर निर्देशन की प्रमुख संस्थाओं का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है आपका, परामर्श से आप क्या समझते हैं? इसके विविध उद्देश्यों के साथ परामर्श के सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, परामर्श से आप क्या समझते हैं? इसके विविध उद्देश्यों के साथ परामर्श के सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर टेंथ है आपका, निर्देशात्मक परामर्श से आप क्या समझते हैं? परामर्श के प्रकारों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, निर्देशात्मक परामर्श से आप क्या समझते हैं? परामर्श के प्रकारों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। अब हम कुछ टिप्पणियाँ देख लेते हैं। टिप्पणियों में आपका विशिष्ट बालक, दूसरा आपका सृजनात्मक बालक, थर्ड आपका है मंद अधिगामी पिछड़ा बालक, नेक्स्ट आपका है मानव समायोजन यानी ह्यूमन एडजस्टमेंट, फिर आपका आता है मानसिक स्वास्थ्य यानी कि मेंटल हेल्थ, फिर आपका आता है मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान यानी कि मेंटल हाइजीन, फिर आपका आता है व्यक्तिगत परामर्श या सामूहिक परामर्श, फिर आपका आता है समायोजन, फिर आपका आता है आत्मविश्लेषण सेवा यानी कि सेल्फ इन्वेंट्री सर्विस, फिर आपका आता है निर्देशन और परामर्श में अंतर, फिर आपका आता है व्यावसायिक निर्देशन, फिर आपका आता है निर्देशन प्रतिमान, फिर आपका आता है शैक्षिक और व्यावसायिक निर्देशन में अंतर, फिर आप, आपका आता है पारिवारिक निर्देशन, नेक्स्ट आपका आता है सामाजिक निर्देशन, फिर आपका आता है वित्त का विकास यानी करियर डेवलपमेंट या निर्देशन, फिर आपका आता है स्थापन सेवा यानी कि प्लेसमेंट सर्विस, फिर आपका आता है अनुवर्ती सेवा यानी फॉलो अप सर्विस, और लास्ट आपका निर्देशन में मूल्यांकन के सोपान। ये तो था आपका 109B का यानी फंडामेंटल गाइडेंस एंड काउंसलिंग के लॉन्ग क्वेश्चन और कुछ टिप्पणियाँ। इस पेपर को मैंने बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ाया है, तो इस पेपर को मैं पढ़ाने की कोशिश करूँगी, कुछ पेपर कुछ क्वेश्चंस मैं आपको दे पाऊँ ऑब्जेक्टिव। और जो दो पेपर है वो मैं पढ़ा चुकी हूँ, उसके लगभग पूरे पेपर हो चुका है, उसके क्वेश्चन एमसीक्यू भी दे चुकी हूँ। तो मैं आशा करती हूँ कि आपका पेपर बहुत अच्छा जाए। इसके लिए आपके पेपर के लिए best of luck and thank you.